नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे Vyapar Mobile Application के बारे में। तो Vyapar Mobile App accounting based app है, एप्लीकेशन है, जिसकी सहायता से आप अपने बिजनेस को मोबाइल में मैनेज कर सकते हैं। किसी भी बिजनेस में दो ट्रांजैक्शन इंपॉर्टेंट होता है, एक सेल और दूसरा परचेज। और भी ट्रांजैक्शन होते हैं जिसको आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन दो इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शन होता है, सेल और परचेज। तो सबसे पहले हम मोबाइल एप्लीकेशन व्यापार को कैसे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर पे। वहाँ पे आप टाइप कीजिए vyapar App, सर्च कीजिए। देखिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि हमने इसको पहले से इंस्टॉल कर रखा है अपने मोबाइल में। अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा इंस्टॉल को, इंस्टॉल का, तो आप उसको इंस्टॉल कर लेंगे। जिस तरह से बाकी मोबाइल ऐप आप इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल करके उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, आपका बिजनेस किस तरह का है, या तो हो सकता है आप रीसेलर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, होलसेलर हो, या कोई छोटी मोटी आपकी दुकान हो, शॉप हो, या कोई सर्विस प्रोवाइडर होंगे। आपका दुकान का कुछ नाम होगा, X Y traders, Deepak traders, okay. तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जिस तरह से आप टैली में, कंप्यूटर में क्या करते हैं, टैली में कंपनी बनाते हैं, उसी तरह से इसमें आप, क्योंकि हमने एक कंपनी बना रखा है, फिर से देखते हैं, मैनेज कंपनी में जाते हैं। इसमें एक से अधिक आप कंपनी बना सकते हैं। मान लीजिए एक से अधिक मेरा बिजनेस चल रहा है, दवा का दुकान भी है, आभूषण का भी दुकान है, तो आप अलग-अलग कंपनी बना सकते हैं और अलग-अलग हिसाब किताब रख सकते हैं। तो चलिए दो कंपनी आप पहले बना हुआ है, तीसरा कंपनी एक बनाते हैं हम। चलिए मेरा नाम, कंपनी का नाम है मोहन ट्रेडर्स। तो सबसे पहले आप कंपनी का नाम लिख लीजिए, फिर फ़ोन नंबर मांग रहा है, फ़ोन नंबर डाल दीजिए। ईमेल आईडी अगर उपलब्ध है तो ईमेल आईडी डाल दीजिए, मोहन ट्रेडर्स। चलिए मैंने इसको ईमेल आईडी भी डाल दिया। उसके बाद क्रिएट कंपनी पे आप क्लिक कीजिए। देखिए मैसेज आ रहा है न्यू कंपनी सेव्ड सक्सेसफुली, ठीक है। अब पूछ रहा है कि सिलेक्ट कंपनी कंट्री, जो कंपनी है निश्चित रूप से इंडिया में है तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे, सेव कीजिए करेंगे। चलिए हमारा कंपनी क्रिएट हो गया। मतलब जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, जो मेरा फर्म का नाम है, जो मेरा दुकान का नाम है, जो मेरा कंपनी का नाम है, उसका हमने कंपनी क्रिएट कर लिया। अब इसमें देखें आप, प्लस का सिंबल है उस पर क्लिक कीजिए। तो इसमें देखिए ट्रांजैक्शन किस तरह का यहाँ पे आ रहा है, सेल इनवॉइस, मतलब आप इनवॉइस कोई सामान अगर बेच रहे हैं तो उसका इनवॉइस बना सकते हैं। Payment in, C R note, sale return, sale order, estimate, quotation, proforma invoice, delivery चालान, अगर कोई आइटम आप डिलीवर कर रहे हैं तो उसका चालान बना सकते हैं, परचेज, पेमेंट आउट, तो ये सारा सुविधा इसमें है। तो इन्वेंट्री और अकाउंटिंग के लिए बेस्ट एप्लीकेशन है, इसलिए मैं इसको रिकमेंड कर रहा हूँ और आप इसको इसको बता रहे हैं। अब देखिए, जैसे और कंपनी चेंज करना हो तो यहाँ से कंपनी आप चेंज भी कर सकते हैं, रिपोर्ट निकाल सकते हैं, यहाँ से सेल परचेज सारा रिपोर्ट आपका मैनेज हो जाएगा। मतलब अगर आपने दुकान बंद करके घर भी आ गए तो मोबाइल से मैनेज हो जाएगा कि आज के दिन में कितने ट्रांजेक्शन हुए, पूरा हिस्ट्री, टोटल कितने ट्रांजेक्शन हुए, कितना सेल हुआ, कितना परचेज हुआ, कितना स्टॉक में कौन सा आइटम आपके कितने स्टॉक में, सारा चीज़ आप मोबाइल पे देख सकते हैं। और मोबाइल कैरी करना तो आसान होता है दोस्तों। अगर आपके आपका कोई बिजनेस है, कोई शॉप है, वहाँ पे आपने कंप्यूटर लगा रखा है, टैली में अगर एंट्री भी करवा रहे हैं, अब घर आ रहे हैं दस बजे याद आया कि कुछ हम रिपोर्ट देखना चाह रहे हैं या दुकान नहीं गए, फिर भी अगर कोई रिपोर्ट देखना चाह रहे हैं कि हमारा स्टॉक कितना है, तो फिर किसी से पूछना पड़ता है या फिर दुकान जाना होगा, कंप्यूटर ऑन करना होगा। लेकिन अगर वही चीज़ आपके अगर मोबाइल में हो तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मोबाइल तो आप हमेशा कैरी करते हैं। तो इस तरह से एक से अधिक कंपनी, जैसे मैं दूसरा कंपनी में एक रिपोर्ट देखना चाह रहा हूँ, देखिए इसमें अगर आप इनवॉइस देखना चाह रहे हैं तो इनवॉइस भी देख सकते हैं, जो मैंने पहले पहले बना रखा है उसको भी देखिए, यहाँ पे इस तरह से इनवॉइस जनरेट होता है। अगर किसी आइटम को आपने सेल किया है तो इस तरह का इनवॉइस आपने किस डेट में दिया है, इनवॉइस भी देखिए प्रिंट करके आप दे सकते हैं। आपका कंपनी का नाम, कंपनी का लोगो सेट कर लीजिए, ऑथराइज सिग्नेचर सेट कर लीजिए और बाकी जो आइटम है उसको, ठीक है। तो ये सारा काम ऑटोमेटिक हो रहा है, कोई मैनुअल काम नहीं हो रहा है इसमें। सारा जो हिसाब किताब जिसको बोलते हैं, जो ट्रेडिशनली क्या करते हैं हम लोग, रजिस्टर में उसको संधारित करते हैं, सारा काम यहाँ पे हो जाएगा। सारा रिपोर्ट देख सकते हैं, इन्वेंट्री कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है और एक से अधिक कंपनी भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये भी झंझट नहीं है कि अगर हमारा दो चार कंपनी चल रहा है तो उसके लिए दो चार ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक ही ऐप इंस्टॉल करके सारे कंपनी को लिंक कर सकते हो। और बहुत सारा फीचर है इसमें। आप व्हाट्सएप पे पेमेंट का रिमाइंडर डाल सकते हैं अपने क्लाइंट को, तो शेयर करने का भी इसमें काफ़ी ऑप्शन है। आप पेमेंट जो रिसीव कर रहे हैं, रिपोर्ट भी देख सकते हैं आप, देखिए सेल रिपोर्ट निकाल सकते हैं, purchase report, day book, all transaction, profit loss, business कर रहे हैं तो प्रॉफिट लॉस हो सकते हैं, तो ये सारा रिपोर्ट इसमें आप निकाल सकते हैं एक क्लिक पे, एक टच पे। देख लीजिए पार्टी रिपोर्ट्स है, जीएसटी, और देखिए जीएसटी का भी इसमें इंटीग्रेट किया गया है, जीएसटी से भी इसको इंटीग्रेट किया गया, तो जीएसटी का आप यहाँ पे फाइल भी कर सकते हैं। देख लीजिए रिपोर्ट भी देख सकते हैं और स्टॉक के बारे में देख सकते हैं कि हमारे दुकान में देखिए स्टॉक समरी रिपोर्ट देख सकते हैं, आइटम रिपोर्ट बाय पार्टी देख सकते हैं। तो डिटेल रिपोर्ट भी है काफ़ी इसमें, रिपोर्ट सेक्शन में काफ़ी इसमें काम किया गया। देखिए बिजनेस स्टेटस भी आप देख सकते हैं, बैंक स्टेटमेंट देख सकते हैं, देख लीजिए। तो इतना सारा रिपोर्ट है। अगर आपने लोन रखा ले रखा है तो लोन का स्टेटमेंट भी इसमें प्राप्त कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ऐप है, इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप मोबाइल ऐप आप चाह रहे हैं कि उस बिज़नेस को मैं मोबाइल में मैनेज करूँ तो vyapar App को ज़रूर इस्तेमाल करें। आप एक बार ट्राई करें, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, सारा अकाउंटिंग और इन्वेंट्री का काम इसमें कर सकते हैं। जितना फीचर टैली में होता है सारा फीचर इसमें है। तो अगर आप अपने बिजनेस को मोबाइल में मैनेज करना चाह रहे हैं तो vyapar App को इस्तेमाल करना सुनिश्चित करें। और, और भी फीचर है इसमें, आप इस्तेमाल करके देख लें, एक एक समझ में आ जाएगा, बहुत सिंपल है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप मेरा चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करना ना भूलें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में जानें और यूटिलाइज करें। धन्यवाद।